इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपनी android tv में कोई भी pendrive को कैसे कनेक्ट करें और इसमें फोटो, वीडियो या कोई एप्लीकेशन एपीके फाइल है तो उसे कैसे देखें। तो वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से जरूर देखते रहिए। तो यहाँ पर देखिए आपकी टीवी की पीछे की तरफ इस तरीके से pendrive का ऑप्शन होगा, ठीक है। ये एक pendrive का ऑप्शन है, ऐसा आपकी टीवी में होगा। तो pendrive को इसमें ही डालना है, तो मैं यहाँ पर आपको डाल के दिखा देता हूँ। देख लें बराबर सीधा ही डालें, नहीं तो ज़्यादा फोर्स ना करें। अगर नहीं जा रहा है तो बेवजह का फोर्स ना करें, देख लें कहीं उल्टा तो आप नहीं डाल रहे। तो pendrive लग गया है, ठीक है। अब आपको आपकी टीवी में आ जाना है। यहाँ पर आप देखेंगे सर्च, होम, डिस्कवर और ऐप्स। आपके उसमें थोड़ा सा इंटरफेस अलग होगा, लेकिन ऐप्स का ऑप्शन आपको जरूर दिखाई देगा। तो यहाँ पर रिमोट से आप ऐप्स में आ जाएं, इस ऑप्शन पे ऐप्स में आएंगे तो सारी टीवी की एप्लीकेशन आपको यहाँ पर नजर आ जाएगी। तो यहाँ पर एक मीडिया का ऑप्शन होगा, इस पे आ जाएं। अब मेरी बात ध्यान से सुने, मीडिया के ऑप्शन पर आप आएंगे तो आपको यहाँ पर वीडियो और फोटो देखने मिल जाएंगी। वीडियो और फोटो आपकी pendrive की देखने मिल जाएंगी, लेकिन कोई एपीके फाइल होगी, एप्लीकेशन होगी तो यहाँ पर नहीं दिखेगी। कैसे देखें वो मैं आपको बताऊंगा। तो अभी मैं मूवी के ऑप्शन पे हूं, तो देखिए इसके अंदर एप्लीकेशन रखा है मैंने, बट एप्लीकेशन नहीं दिखेगी, करंट फोल्डर इज एम्प्टी, तो ये एपीके सपोर्ट नहीं करेगा। यहाँ पर देखिए मैंने वीडियोस रखी हुई हैं, तो मूवीज में यहाँ पर वीडियोस आ जाएंगी। आप देख सकते हैं चार वीडियो है। अब, अब देखिए थंबनेल इमेज का जो ऑप्शन है, इसमें मैंने इमेज रखी है, इसे ओपन करता हूं तो एम्प्टी बता रहा है। तो इमेज मुझे देखना है तो यहां पर आना है फोटोज में, और यहां पर थंबनेल इमेज पे जाऊंगा, देखिए फोटोज आ गई है, ठीक है। तो एपीके फाइल कैसे देखें, यहां पर ध्यान से देखिए, ये प्ले स्टोर है। प्ले स्टोर से मैंने एक एप्लीकेशन इंस्टॉल की है, उसका नाम है यहां पर फाइल मैनेजर, देख सकते हैं आप। तो इसे ओपन कर लेते हैं। आप इस फाइल मैनेजर को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लें। मैं आपको दिखा देता हूं प्ले स्टोर में कैसा है ये, कलर थोड़ा सा डिफरेंट है। तो ये है फाइल मैनेजर, ये मैंने प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया है। इसे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर आपको यूएसबी दिख जाएगा, यूएसबी पे ओपन करें। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि एपीके फाइल यहाँ पर है। आप देख सकते हैं इस फोल्डर के अंदर मैंने एपीके फाइल रखी थी, वहाँ नहीं दिखा रही थी बट यहाँ से दिखा रही है। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियोस और एपीके फाइल हर चीज़ देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब जरूर कर दें।